हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। तो आज का जो ये वीडियो है बेसिकली इसमें हम एक तरह से कह सकते हो कि कुछ जो अपने पोल वगैरह मैंने चैनल पे कंडक्ट कर रहे हैं उनको एक बार ज़रा डिस्कस करना है। बड़ा इंटरेस्टिंग सा कुछ ऑब्जर्वेशन था। जैसे अभी मैंने एक पोस्ट किया था कि what is your view about discussing the deep about the topic in math, physics और एनी अदर सब्जेक्ट। मतलब मैंने ये पूछा था कि जैसे अगर हम किसी सब्जेक्ट को डीपली डिस्कस करते हुए पढ़ते हैं या पढ़ाते हैं तो आपकी क्या राय है। अब ख़ास तौर पे चूँकि फिजिक्स और मैथ के साथ मैं डील कर रहा हूँ तो मैंने उसी के लिए कहा था कि डू यू थिंक कि किसी सब्जेक्ट का डीप डिस्कशन वर्थ है, रखता है कि नहीं। तो कुछ एक लोगों ने कहा कि बोरिंग होता है, ओवरबर्डन होता है, जन जस्ट वन शॉट इनफ है। अच्छा, अ, फिर बहुत एक दो लोगों ने कहा कि इससे सब्जेक्ट इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है, हॉन्टिंग हो जाता है। कुछ लोगों ने कहा कि इंजीनियरिंग वालों के लिए ये ज़रूरी नहीं है। अ, कुछ लोग कह रहे हैं कि ज़्यादा डिस्कशन करने से सिलेबस स्लो हो जाता है और बहुत ज़्यादा डीप में मत जाओ। पर ये बहुत ही आ, मैं कहूँगा कि अगर 64 वोट्स हैं तो इसमें से कुछ इकाई के वोट से ही ये सारा कुछ हो रहा है। गलती से भी हो सकता है, कई बार लोग आ, पोल को देखने के लिए क्लिक कर देते हैं और वो रजिस्टर हो जाता है। But very satisfying is that कि most of the students, I would say कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स ने कहा है कि it gives insight about the subject and this feels gives feel of subject. ये बहुत अच्छा सा मैं कहूँगा ट्रेंड है आप लोगों का कि अगर आप विषय को गहराई से पढ़ने की को इंकरेज कर रहे हो, खुद को भी इसको एग्री करते हो, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि अल्टीमेटली हमें दुनिया में एज एन एक्सपर्ट अपने आप को प्रेजेंट करना है। एक जस्ट नॉर्मल, मतलब normal is not a new normal, being normal is not a new normal. आज के समय में आपको बीइंग नॉर्मल वाली स्थिति ख़त्म हो चुकी है, तो you have to be an expert and you can't be an expert without going deep into the subject. आपको विषय की गहराई में जाना पड़ेगा। अब, अब सवाल है जाएं कैसे, तो क्या हम किसी ऐसे वीडियो का इंतज़ार करें या किसी ऐसे टीचर का इंतज़ार करें जो कि हमें उन गहराइयों पर ले जाए? ठीक है, टीचर का एक रोल है, बट आपके पास जो प्राइमरी साधन है वो हमेशा अवेलेबल है। आज के ई कॉमर्स के ज़माने में तमाम तरह के वेबसाइट्स पर आपको इस तरह की बिग बुक आपको मिल जानी है। लोग बता भी देंगे कि सब्जेक्ट की अच्छी बुक कौन सी है, वो बुक कहाँ मिलेगी वो भी आपको मालूम है। सो आज का समय ऐसा है जहाँ आप क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है, किन सब्जेक्ट को किससे पढ़ना है किससे नहीं पढ़ना है, ये सब कुछ आपके पास उपलब्ध है। अब बस खाली एक चीज़ की कमी है, वो है आपकी विल पावर, आपकी इच्छा शक्ति। आपकी इच्छा शक्ति है तो आप उन किताबों को पढ़ सकते हो, सीख सकते हो।
टीचर भी आपको मिल जाएंगे अगर आप इस तरह के मोटिवेशन में होगे। तो इस चीज़ को हमेशा अपने फोकस में रखो। चलिए अगले सवाल की तरफ आते हैं। अगला सवाल एक था कि which course do you think is most difficult for BTech first year student only and you are not getting enough videos on the YouTube. So most of the cases में लोगों ने mathematics या जो सेकंड सेमेस्टर की mathematics है एम टू इसको दिया है 73 परसेंट। I am surprise कि यूट्यूब पे तो काफ़ी कुछ है, मैंने जहाँ तक देखा है, क्योंकि जब मैं वीडियो बना रहा था मैथमेटिकल फिजिक्स के ऊपर तो उससे पहले मैंने देखा कि लोगों ने क्या किया है, लोगों ने बहुत अच्छे से काम किया है। फ्री वीडियोज़ हैं उसके ऊपर आपके। अब ये अलग बात है कि आप उनके साथ ट्यून नहीं बना बैठा पा रहे हो, आपको उनको उनके बोलने का तरीका नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन इससे अलग भी एक और चीज़ होगी। इसके अलग एक और चीज़ जो होगी वो होगी सर्च करने की एक मानसिकता। होता क्या है कि जब हम कुछ ढूंढते हैं, खासतौर पे यूट्यूब पर, हमें एक वीडियो मिल जाता है जिस पे कुछ लिखा है और हमें लगता है कि हाँ ये पढ़ा रहे हैं। फिर हमें लगता है जब हम इनको ढूंढ लिए तो हो सकता है हम इनसे बेहतर भी कुछ ढूंढ लें, और फिर हम सर्च करना शुरू कर देते हैं। नहीं पाते, असंतुष्ट हो जाते हैं और अगले दिन और प्रयास करते हैं। फिर हम कुछ अच्छा अगर पा भी जाते हैं तो वो बात हमें नहीं ख़त्म होती कि हो सकता है इससे अच्छा भी कुछ और हो, और ये प्रक्रिया चलती रहती चलती रहती और हम एक इनफाइनाइट सर्च के लूप में फंस जाते हैं। फिर धीरे धीरे क्या होता है, हम ये डिसाइड ही नहीं कर पाते what is the best, what is the good. अब आप सोचो क्या आप इस स्थिति में हो, क्या आप इस कंडीशन में हो कि किसी ने आपको कुछ पढ़ाया है और आप जज कर सको कि जो पढ़ाया है वो सही है गलत है। आप ये फैसला विषय के आधार पर नहीं ले सकते हो। हाँ, वो अच्छे अच्छे जोक क्रैक कर रहा है, वो बहुत ही फ़नी है, वो क्लास में नाच रहा है, वो क्लास में शायरियाँ सुना रहा है, वो क्लास में खूब सारे मजाक कर रहा है। आप इंटरटेनमेंट के बेसिस पर इस चीज़ को आधार बना रहे हो। तो आज कुछ वर्ड है, पहले तो एक टीचर होता था, पहले एक टीचर होता था या लोग कहते थे कि ये एक एडुकेटर है। आजकल एडुकेटर नहीं है, आज की डेट में एडुकेटर और एंटरटेनर दोनों ही होना चाहिए। आज की डेट में हम ढूंढ रहे हैं ऐसे लोगों को जो एक तरफ एक बहुत अच्छा टीचर भी हो और एक उसके अंदर बहुत अच्छे टीचर के भी गुण हो और उसके अंदर वो कपिल शर्मा साहब के भी गुण हो। मतलब वो हमें इंटरटेन भी करे, हमें एजुकेट भी करे, एजुकेट करे ना करे, इंटरटेन ज़्यादा करे। अगर इस तरह की सर्च है तो फिर ये तो एक थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है। ठीक है, एजुकेशन में, टीचिंग में एक, एक छोटा सा एक हिस्सा होता है कि जहां आप बच्चों के साथ थोड़ा सा उनको हमेशा एक लाइव कंडीशन में रखो, थोड़ा सा उनके साथ रखो, लेकिन वो सारे जो हंसी मजाक होते हैं वो विषय के साथ ही होते हैं। हम आपको अलग से तरह तरह के जोक क्रैक कर कर के गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के हम आपको जगाए रखें, that is not good. तो हम चाह रहे हैं कि एजुकेटर जो कि एक बहुत अच्छा एंटरटेनर हो, हम कुछ इस तरह का रेशियो अगर ढूंढ रहे हैं तो ये तो हमारी कमी है। तो आपको क्या करना है, फिर अगेन जब आप कुछ नहीं मिलेगा then Come back to the books, उन पे आइए, उनको समझिए, उनको देखने की कोशिश करिए। आपके जो टीचर हैं उनके साथ बात करिए, आपके जो सीनियर्स हैं उनके साथ बात करिए, and just try to stick with something. किसी, अगर किसी का फॉलो कर रहे हो तो उसको उससे स्टिक होकर फॉलो करो, क्योंकि इच्छाओं की कोई सीमा नहीं है। आप किस तरह, आप सोचो इसी जगह पर एन पी टी ई एल है, आपको वहाँ पर प्रोफेसर मिल जाएंगे जो कि 40-40 घंटे के फ्री हैं यूट्यूब पे वीडियो, जो जिनसे अच्छी mathematics आज तक कोई नहीं पढ़ा सकता, इंटरनेशनल लेवल पे कोई उनके टक्कर का नहीं पढ़ाने में, लेकिन आप उनको नहीं देख रहे हो। आप एन पी टी एल पर अगर एक वीडियो देखते हो तो एक व्यक्ति के कितने हैं, तीन साल पुराने वीडियो हैं, थ्री ईयर बैक वीडियो हैं, बमुश्किल है वन पॉइंट फाइव के व्यूज़, जबकि वो करीब करीब साठ मिनट के लेक्चर है और जो उन्होंने mathematics पढ़ाई है। बट है क्या ना, they are the pure educator, they are not the entertainer. उनके अंदर 99.99% सिर्फ education, there is no entertainment. They are not going to talk to you about the life and about दुनिया भर की सोसेबाजी, कुछ नहीं है, टू द पॉइंट। तो क्या होता है, द मोमेंट हम इनके साथ जुड़ते हैं और तुरंत हमें अपने औकात पता चल जाती है कि भैया इस लेवल का हमें नहीं समझ में आना। और ये प्रोफेसर्स कहाँ के, आईआईटी के हैं। तो आपने सपना देखा है आईआईटी जाने का, आपने एक ज़माने में सपना देखा तैयारी की आईआईटी जाने की, और आज जब आईआईटी प्रोफेसर को आप देख रहे हो तो आप अपनी हिम्मत हार जाते हो, अपनी बुद्धि आपको धोखा देना शुरू कर देती है। तो दिस इज़ सम डिलेमा है, ये कुछ ऑक्सीमोरन किस्म की चीज़ें हैं, विरोधाभास है यहाँ पर। एक तरफ हम ढूंढ भी रहे हैं कुछ अच्छा, और जो अच्छा है उसको पचा भी नहीं पा रहे हैं। तो कोशिश करिएगा कि चीज़ों को अपने बुक से, अपने एक्सरसाइजेस के थ्रू, अपने प्रयास के थ्रू उसको लगाना शुरू करें। चलिए तीसरे पोल की तरफ बात करते हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग सा पोल था। इसमें मैंने लिखा था कि ए क्यू टी यू ने इस बार अपने परीक्षा में प्रश्न पत्र हिंदी और अंग्रेजी में बनाए हैं, ठीक है। इसका आश्रय था कि आप हिंदी में भी उत्तर दे सकते हैं, अतः यह शंका कि हिंदी में अंक नहीं मिलेंगे गलत है। ए क्यू टी यू स्वयं हिंदी में उत्तर लिखने को प्रोत्साहित कर रहा है और शिक्षकों की कई कार्यशालाएँ आयोजित कराई हैं। क्या जो हिंदी माध्यम के छात्र हैं वो हिंदी में अपनी तैयारी करना चाहते हैं? अपने प्रश्न कमेंट में, ठीक है, ठीक, ओके ओके। तो यहाँ पर करीब 116 लोगों ने इसमें वोट किया है। एक लिख रहे हैं मुझे हिंदी में तैयारी तैयारी करने करनी है, तैयारी करनी है, भाषा की वजह से उत्तर लिखने में गलती हो जाती है, नौ परसेंट। अच्छा, ये आते हिंदी इतनी भी अच्छी नहीं है कि इंजीनियरिंग के पेपर में लिख सके, चार परसेंट। एक दो शायद गलती से दबा दिया होगा। सब इंग्लिश में लिखते हैं, मैं हिंदी में कैसे लिखूँ, शर्म की बात है, शायद गलती से दबा दिया होगा। हिंदी में लिखूंगा, ठीक से अपनी बात बताना ज़रूरी है। खैर गलती वाली तो नहीं कह सकते, दो एक लोगों ने शायद इंटरेस्टली दबाया होगा। बहत्तर परसेंट लोगों का कहना है कि इंग्लिश में ही लिखना है, इस बहाने इंग्लिश इम्प्रूव होगी। नाउ आपके विचारों का मैं आदर करता हूँ, लेकिन कुछ बातें हैं। इंग्लिश हमारी सेकंड लैंग्वेज है। हम जब हिंदी भाषी राज्य में हैं तो हम एक इंडो आर्यन लैंग्वेज है जो इस पूरे इलाके की भाषा है। आप हिंदी भाषी राज्यों में जो अगल बगल के राज्य, राजस्थान है, ये दिल्ली है, हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है, मध्य प्रदेश है, सब हिंदी भाषी राज्य हैं। और यहाँ लगभग लगभग मोटे मोटे तौर पर हम हिंदी को ही भाषा मान रहे हैं। अब होता क्या है, इंग्लिश हमारी सेकेंड लैंग्वेज है। अब आप खुद ही सोचो, जब कोई सेकेंड लैंग्वेज होती है तो उसको सीखने का ये सबसे रिस्की तरीका है मेरे ख्याल से कि हम उसको अपनी टेक्स्ट बुक पढ़ेंगे और उस बहाने अंग्रेजी सीख जाएँगे। अरे आप टेक्स्ट, आप किस त, आप कौन सी अंग्रेजी सीखना चाहते हो? वो अंग्रेजी आप सामान्य भाषा जो बोलने वाली भाषा है उसके रूप में सीखना चाहते हो? आप किस तरह की इंग्लिश इंप्रूव करना चाहते हो? क्योंकि अगर कोई व्यक्ति हिंदी मीडियम, उसने ट्वेल्थ तक हिंदी मीडियम से रहा है, ग्रामीण पृष्ठभूमि के बहुत सारे बच्चे होते हैं जो बीटेक में आते हैं, हिंदी पृष्ठभूमि के रहे हो, अब आपको बीटेक में आते ही कहा गया है कि पेपर इंग्लिश में लिखो। इस बार ये छूट मिली हिंदी में लिखने की, इससे पहले तो इंग्लिश ही लिखने का कोई ऑप्शन ही नहीं था। आप सोचो, आप, आपको इंग्लिश के साथ दिक्कत क्या है? आप ठीक है, आप थोड़ी बहुत समझते हो, वो अलग बात है। लिखने लिखने के दौरान आपके जो विचार है, आप सोच रहे हो हिंदी में, फिर उसको ट्रांसलेट कर रहे हो, फिर उसको अंग्रेजी में लिख रहे हो, वाक्य बिगड़ रहे हैं, वाक्य का पूरा स्ट्रक्चर बिगड़ जा रहा है, लिखना क्या चाह रहे हो, लिख क्या रहे हो, एक सेंटेंस में चार बार एंड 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 लगा रहे हो, वुड कुड शुड, ग्रामर की भी कोई उसमें स्थिति ही नहीं है, क्या है। फिर आप कहते हो कि भाई जो लिखा है, हम तो टेक्निकल भाषा लिख रहे हैं, टेक्निकल में जो डेरिवेशन कर रहे हैं, जो लिख रहे हैं उसको समझ जाए। देखो टीचर समझ जाए, कैसे समझ जाए? हमारा दिमाग जो होता है वो एक जब कुछ पढ़ता है तो उसको कॉम्प्रिहेंस करता है ना, उसको उसकी एक छवि दिमाग में बनती है। आप सोचो अगर आपके सामने कुछ लिखने के लिए हो जाए जिसमें रैंडम से कुछ लिखा हो और फिर कहा जाए ज़रा समझो इसको, और अधिकतर लोग वैसा लिख रहे हो, तो टीचर भी एक समय टीचर ही है, एक इंसान ही है, एक समय वही ब्रेकडाउन हो जाएगा, वो भी कहेगा ठीक है जो अनाप शनाप लिखा है वैसे कुछ नंबर वंबर दे दो, जनरल मार्किंग करके आगे बढ़ जाओ। वो बच्चा विषय को समझ रहा था, अच्छा लिख भी सकता था, लेकिन भाषा उसको ऐसी दे दी गई जिसके आधार से वो बेचैन हो चुका है, लाचार हो चुका है। ये प्रॉब्लम है। तो इस जो ये जो ये पूरा कदम उठाया गया है, कोई राजनीति से प्रेरित कदम नहीं है कि किसी तरह की राजनीतिक प्रोपेगेंडा है जिसको हम आगे बढ़ा रहे हैं, कोई राजनीतिक मोटिवेशन है जो हिंदी को आगे बढ़ा रहे हैं, नहीं।
हिंदी हमारी नेटिव भाषा है। हम हिंदी में पढ़ते हैं, हिंदी बोलते हैं, अगल बगल हिंदी का यूज करते हैं, हमारे विचारों की स्थिति हिंदी में रहती है। तो जब हम कोई चीज़ सीख करके उसको लिखना चाहते हैं तो अगर हिंदी में लिखने वाले होते हैं तो कम से कम हमारे सामने वाक्य के विन्यास की गड़बड़ाहट तो नहीं होगी, कम से कम जो वाक्य लिखेंगे उसका स्ट्रक्चर तो सही होगा। हमसे कहा गया है कि ठीक है, आप टेक्निकल भाषा को ब्रैकेट में करके अंग्रेजी में लिख सकते हैं, ये है हमारे पास सुविधा है। तो अब आप अगर कोई वाक्य बना रहे हो, पैराग्राफ बना रहे हो, तो आप उसको हिंदी में लिख सकते हो। टेक्निकल भाषाएं हैं उसको अंग्रेजी में लिख दो, जरूरी नहीं कि उसकी हिंदी है। अगर कहीं लिखा गया है एंट्रोपी है तो आप उसको एंट्रोपी करके ऐसे लिख सकते हो, एंट्रोपी कह सकते हो, ठीक है। आपको कहीं आ, मतलब ऐसे बहुत सारे शब्द हैं, बहुत सारे वाक्य बना सकते हो आपको। अब अगर अगर कहता हूँ मुझे शर्म आती है तो जानते हो क्या, ये इसलिए चूँकि हमको लगता है इंग्लिश एक एलिट भाषा है। इंग्लिश एक ऐसी भाषा है जो कि पढ़े लिखे लोग, बड़े वर्ग के लोग बोलते हैं। अब अगर आप आपकी कक्षा में बहुत सारे लोग हैं जो अलग अलग पृष्ठभूमि के, कुछ बहुत ही अच्छे हैं, एजुकेटेड हैं, एजुकेटेड मतलब कॉन्वेंट से पढ़े, इंग्लिश मीडियम से पढ़े, आप हिंदी मीडियम से पढ़े हो, उनकी भाषा बहुत लंबे समय तक अंग्रेजी से उनका बहुत पहले उनका इंटरेक्शन हो चुका है, आपका नहीं उतना अच्छा हुआ है। अब ऐसी स्थिति में एक ऐसी ऐसे वर्ग बन जाते हैं पूरी क्लास में कि जो अंग्रेजी बोलने वाले लोग हैं वो एलीट ग्रुप के लोग हैं, वो एलीट हैं, वो मतलब वो सक्सेसफुल ही हैं, वो बाय डिफ़ॉल्ट सक्सेसफुल हैं। और जो हिंदी बोल रहा है वो लोअर मिडिल क्लास का है, वो सिर्फ नौकरी करने वाले नौकरी करने वाले ही या उस मानसिकता के लोग हैं। ये जो भाषाई विविधता है, जो भाषाई भिन्नता है जिसकी जो आ गई है हमारे क्लास में, ये कभी भी एजुकेशन सिस्टम में स्वागत नहीं था। ड्रेस सिस्टम इसीलिए लागू हुआ था कि एक ड्रेस पहन के सभी एक जैसे रहें, कपड़ों की क्वालिटी के आधार पर किसी वर्ग का बाइफिकेशन ना हो, लेकिन भाषा के आधार पर बाइफिकेशन हो चुका है। अब बच्चा क्या करता है, वो बोल नहीं पा रहा, वो क्लास में पूछ नहीं सकता, चूंकि भाषा में अंग्रेजी भाषा है, अंग्रेजी में पूछो पूछो, नहीं तो ना पूछो, चलो नहीं पूछने, चलो हिंदी में पूछ भी लिया, लिखते समय आप क्या करोगे, लिखने में आपके साथ समस्या आ गई है। तो हो क्या रहा होता है, ये बिल्कुल फैक्ट है कि बहुत बड़ी मात्रा में बच्चे सिर्फ और सिर्फ फर्स्ट ईयर में नंबर इसलिए कम पाते हैं बिकॉज उनकी भाषा उनके साथ नहीं देती। अच्छा, एक चीज़ और है, अगर मैं कहूँ आपको हिंदी में लिखो तो और बड़ी असुविधा है, क्योंकि हिंदी तो हमें आती ही नहीं। आपको हिंदी नहीं आती, हम जो बोल रहे हैं हिंदुस्तानी भाषा है, हम जो बोल रहे हैं हिंदुस्तानी भाषा है। इवन हिंदुस्तानी भाषा में अब केवल हिंदी, उर्दू, अवधी, भोजपुरी, इन सब के विन्यास है। हम बहुत कई बार तो हम गलत हिंदी ही बोल रहे हैं।
हम जिस क्षेत्र के हैं, हमारी भाषा में, हमारी हिंदी भाषा में उसका बहुत सा पुट है। अगर कोई बिहार का है, भोजपुर का है, उस इलाके का है, बिलासपुर का है, तो वो जब हिंदी बोल रहा है तो उसकी हिंदी में बहुत सारे शब्द ऐसे हैं जो उसकी भाषा के हैं। अब आप अगर आप उस पुट से हैं, आप जैसे एक, अब मैं एक जनरल एग्जाम्पल है, आप कहते हैं जिन करा। अब जिन करा मतलब मत करो, लेकिन आप जिन करा लिख नहीं सकते हो, ठीक है। रउरा कैसन बान, आप ये लिख नहीं सकते हो। हिंदी हिंदी भी नहीं है तो एक अवधि भोजपुरी जैसा इसमें है। तो <coughs> सवाल ये है कि हमें हिंदी, क्या हमें हिंदी आती है? क्या हम सच में हिंदी में लिख सकते हैं? अगर हमने भाषा अपनी चुन ली तो तुम्हारे सामने होगा कि हमें हिंदी, हम व्हाट्सएप लैंग्वेज लिखने वाले हो चुके हैं, कुछ हिंदी कुछ इंग्लिश, हिंग्लिश जैसा लिखना शुरू कर दिए हैं। तो भाषा कौन सी चुनी जाए लिखने के लिए, यहाँ पर भी हमारे सामने एक चुनौती है। तो कई बार बच्चे कहते हैं हिंदी लिख लेंगे पता नहीं क्या क्या लिख जाएंगे, इसीलिए ऐसा करते हैं जो अंग्रेजी है वही पढ़ लो, बस कम से कम जितना लिखना है उतना किसी तरह से लिख डालो। तो काम करना अभी है, इस पर विवाद है, इस पर लोग बहस कर सकते हैं, लेकिन इतना तो पक्का है हमारी नेटिव लैंग्वेज को हमें बढ़ावा देना चाहिए और समय के साथ देना चाहिए। इस भाषा में बहुत सारी हमारे साथ सहूलियतें हैं, हमें उन सहूलियतों का सम्मान करना चाहिए। हम अंग्रेजी छोड़ने के लिए नहीं कह रहे हैं, हम अंग्रेजी को तिरस्कृत नहीं करना चाह रहे, वो हमारे हथियार है। हमने अंग्रेजी को अंग्रेज़ों से लड़ने का हथियार के रूप में बनाया है और आज भी वो हमारा हथियार है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय पटल पर हमने अपनी धमक अंग्रेज़ों के सामने उनकी भाषा में उनसे अच्छी प्रवीणता हासिल करके ही बनाई है। लेकिन इस प्रवीणता, इस कुशलता का हमने क्या कीमत चुकाई? अपनी खुद की भाषा का तिरस्कार करके, अपनी खुद की भाषा को छोड़ करके अगर ऐसा कर रहे हैं तो ये गलत है। हमारी भाषा समृद्ध है, हमारी भाषा बहुत अच्छी है। 1968 में जब पहली शिक्षा नीति लागू हुई थी, उस समय हजारी प्रसाद द्विवेदी जी के नेतृत्व में हिंदी भाषा पे हायर एजुकेशन किताबें लिखी गई थी, इंजीनियरिंग किताबें लिखी गई थी और हिंदी बोर्ड बनाए गए थे। लगभग लगभग हर राज्य में हिंदी बोर्ड है, लखनऊ में है, मध्य प्रदेश में है, बिहार में है, हर जगह हिंदी बोर्ड है। लेकिन बाद के सरकारों, बाद की नीतियों में उन सब चीज़ों को नहीं उतना जोर दिया गया। फिर से नई शिक्षा नीति में क्षेत्रीय भाषा के ऊपर अब जोर देना शुरू हुआ है। तो मेरा ये कहना है, अगर आप भाषा के साथ दिक्कत में हो अंग्रेजी, तो हिंदी में तैयारी करो, अच्छे नंबर मिलेंगे। इस बार मैं बात हुई है, बहुत सारे बच्चों ने कहा कि सर एक एनवायरमेंटल का पेपर मैंने हिंदी में दिया, कम से कम लिखना बहुत था तो कम से कम प्रश्न को समझ करके हमने सही से लिख तो दिया, अंग्रेजी में लिखते तो हम कुछ भी लिख ही ना पाते। तो ये भी देखो, बहुत सारे लोगों को इसका फ़ायदा भी हुआ और फ़ायदा उठाया है। और कई सारे बच्चों ने मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री भी हिंदी में लिख के दिया है और मुझे पूरा यकीन है कि वो आने वाले समय में अच्छा नंबर भी स्कोर कर रहे होंगे।
आप जरा एक चीज़ देखें, एक अक्टूबर पिछले साल की एक खबर है टाइम्स ऑफ इंडिया की, जिसमें कि उन्होंने लिखा कि ए के टी यू हिंदी मीडियम के स्टूडेंट को अब वो टेक्निकल लैंग्वेज इंग्लिश में लिख सकते हैं लेकिन हिंदी में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर वहाँ पर प्रोफेसर मिश्रा साहब जो थे उस समय, वीसी साहब वो थे, एक number of student who pursue engineering from A K T U come from rural background और have studied in Hindi medium schools. When all of a sudden they are taught in English or uh, asked to appear for the examination in English, they are unable to perform well. This is very true. They are unable to perform well. कर तो ले जाते हैं बट जो वेल होती है, जो इच्छा सक, जो इच्छा होती है अच्छा करने की, वो नहीं होती। फर्स्ट ईयर का ये बुरा अनुभव उनके साथ हमेशा रहता है और वो उनको हमेशा एक बैक बैक स्टेप रखता है। So we did a detailed analysis of uh, academic performance of such student enrolled in previous year and found that 20% of them have scored low. 20% of them have scored low. मतलब जो हाई कर सकते थे वो लो कर गए। और ये सिर्फ एक परफॉर्मेंस की बात नहीं है, मेंटली भी वो काफ़ी ज़्यादा इससे डिस्करेज हो जाते हैं। So we have decided to give language flexibility to our first year student and this practice will continue to all four year. तो इस बार जो आप लोग एडमिशन लिए हैं, आप अगले आने वाले चार सालों तक आपके पास हमेशा ऑप्शन मिलेगा कि आप हिंदी में आंसर दे सकते हैं। इसका असर ये हुआ कि इस बार हिंदी में पेपर भी आपके पब्लिश हुए हैं। तो ये कुछ हमारे पोल थे जो कि मैंने देखे और मुझे इंटरेस्टिंग लगे, तो मैंने सोचा एक बार आपसे डिस्कस कर लेते हैं। चलिए, बाकी हम लोग जो पढ़ रहे हैं उसके ऊपर वीडियो आपको मिलते रहेंगे। अपना ध्यान रखिए। Have a nice day, take care, bye bye.